Alliance, जो लोकतंत्र और Constitution, सम्विधान को बचाने के लिए लड़ रहे हैं और दूसरी तरफ, नरेंद्र मोदी जी, अदानी जी, RSS, जो सम्विधान पर, लोकतंत्र पर आक्रमन कर रहे हैं, सम्विधान को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं मोदी जी ने आदिवासी शब्द को बदलने की कोशिश की हम आपको आदिवासी कहते हैं, BJP के लोग आपको वनवासी कहते हैं वनवासी में और आदिवासी में जमीन आस्मान का फरक है आदिवासी का मतलब वो वर्ग जो इस जमीन का जल का जंगल का पहला और असली मालिक था मतलब जब हिंदुस्तान में कोई और नहीं था तो आदिवासी यहां रहते थे, जंगल उनका, जमीन उनकी, जल उनका, यह आदिवासी शब्द का मतलब और जो लोग आपको आदिवासी कहते हैं, वो इस बात को मानते हैं, कि हिंदुस्तान के जल, जंगल और जमीन पर आपका हक बनता है, और पहला आपका हक बनता है, जो आदिवासी कहते हैं, वो आपके धर्म, आपके भाशाओं, आपके जीने का तरीका, आपके इतिहास का आदर करते हैं, उसकी रक्षा करते हैं, दूसरी तरफ, जो आपको वनवासी कहते हैं, वो आपको हिंदुस्तान के हकदार नहीं मानतें, उनका कहना है, कि आप जंगल के निवासी हो, जहां जंगल है, वहां आप हो, आपको जंगल में रहना चाहिए, आपको अधिकार नहीं मिलने चाहिए, आपको जमीन, जल, जंगल पर अधिकार नहीं होना चाहिए, वनवासी शब्द का मतलब अधिकार नहीं मिले, भागिदारी ना हो, ये लड़ाई है, आप देखिए, हम आपके लिए पैसा कानून लाएं, ट्राइबल बिल लाएं, मन्रेगा लाएं, जमीन अधिकरन बिल लाएं, आपका जो हक है, आपकी जो जमीन है, वो हम आपको वापिस देते हैं, और बीजेपी के लोग, आरेसेस के लोग, आपके धर्म पर, आपकी विचारधारा पर, आपकी भाशाओं पर, आपके इतिहास पर आक्रबन करते हैं, और देखिए, हिंदुस्तान में जंगल कम होता जा रहा है, कौन कम कर रहा है, बीजेपी के लोग, अधानी जी जैसे अरब पतियों को, जंगल की जमीन पकड़ा रहे हैं, एक ऐसा दिन आएगा, जब हिंदुस्तान में जंगल नहीं होगा, और फिर बीजेपी, आरेसेस के लोग आपसे कहेंगे, आप तो वनवासी हो, अब तो वन ही नहीं है, जंगल ही नहीं है, तो आप कहीं के नहीं हो, यह सोच है उनकी, यह चाहते हैं कि आपके बेटे बड़े कॉलिजेज में युनिवर्सिटी में ना जाएं, यह चाहते हैं कि आपके बच्चे हिंदुस्तान की बड़ी-बड़ी कंपनियों में काम ना करें, बड़े-बड़े ब्यूरोक्राइट ना बने, हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान में आपको भागीदारी मिले, आपको धन मिले, आपके बच्चों को शिक्षा मिले, कॉलिज युनिवर्सिटी में उनको जगे मिले, यह फरक है, अब नरेंद्र मोधी हर भाषन में, अलग-अलग चीज़े कहते हैं, कभी समुंदर के नीचे घुज जाते हैं, देखाऊगा आपने, देखा ना, समुंदर के नीचे पूजा हो रही है, कोविड होता है, देश को कहते हैं, भाईयों और बेहनों, ठाली बजाओ, मतलब ओक्सिजन नहीं है, सांस नहीं ली जारी, हस्पताल के सामने लाशों का धेर पड़ा है, और हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री कह रहा है, ठाली बजाओ, उसके बाद, जब ठाली से काम नहीं हुआ, कहते हैं, अब मॉबाईल फोन की लाइट चलाओ, हस्पतालों में बिजली नहीं थी, और नरेंद्र मोदी कहते हैं, मॉबाईल फोन की लाइट चलाओ, और लाकों लोग, कोविड के कारण मरे, हर प्रदेश से, गरीब लोग घर वापिस लोटे, दिल्ली से, पंजाब से, महराश्ट्रा से, लोग 36 गर वापिस आए, दिल्ली की सरकार ने कोई मदद नहीं की, किसी की मदद नहीं, किसी की भी मदद नहीं की, पूरा का पूरा फाइदा, दो तीन अरब पतियों को दे देते हैं, अदानी, अंबानी, ये पांचे लोग हैं, आप हैरान हो जाओगे, हिंदुस्तान में 22 लोग हैं, जिनके पास उतना ही धन है, जितना सत्तर करोड हिंदुस्तानी लोगों के पास है, एक तरफ 22 लोग, और दूसरी तरफ 70 करोड लोग, उनके पास भी उतना ही धन जितना इनके पास, और नरेंद्र मोदी 24 गंटा, 24 गंटा इन 22 पच्चेस लोगों की मदद करते रहते हैं, बेरोजगारी फैलरी है, किसी से भी पूछों आप, किसी भी प्रदेश में चले जाओ, सबसे बड़े मुद्दे कौन से हैं, सब लोग आपको कहेंगे, बेरोजगारी, महंगाई, भागिदारी, बेरोजगारी, महंगाई, भागिदारी, कभी आपने मीडिया को बेरोजगारी की बात करते हुए देखा है कभी बोलते हैं बेरोजगारी के बारे में कभी महिंगाई के बारे में बोलते है भागिदारी के बारे में बोलते है यह आपको मोती जी दिखाते हैं कभी हवाई जहाज में उड़ते हुए कभी समुदर के नीचे जाते हुए कभी मंदिर में पूजा करते हुए राम मंदिर का उद्गाटन हुआ हिंदुस्तान की राष्ट्रपती आदिवासी है उनको कहा गया कि आप राम मंदिर के इनॉगरेशन में नहीं आ सकती मना कर दिया उनको राष्ट्रपती को मना किया क्यूँ क्यूँकि वो आदिवासी थी सिर्फ ये कारण आदिवासी को राम मंदिर के inauguration में हम नहीं आने देंगे ये मोधी जी ने देश को message दिया ये इनकी सोच है और पता नहीं आपने देखा नहीं देखा BJP का निता आदिवासी युवा पर पिशाप कर रहा है देखें सब ने देखा न और पिशाब कर रहा है और फिर उस विडियो को BJP के लोग पूरे हिंदुस्तान में फेला रहे हैं कि देखो आदिवासियों के साथ हम क्या कर सकते हैं यह इनकी सोच है और इनका लग सिर्फ वो ही है कि आपका जल जंगल जमीन उठाके ले लें आपको एक दूसरे से लड़ा दे और अदानी जी को आपकी जंगल जमीन जल पकड़ा दे अब सवाल उठता है कि नरेंद्र मोधी जी BJP अरब पतियों के लिए काम करती है तो चुनाव जीतने के बाद कॉंग्रेस पार्टी क्या करने जारी है जो पूरा का पूरा धन इन्होंने चुने हुए लोगों को दे दिया किसानों से छीन लिया, मज़़ूरों से छीन लिया आदिवासियों से, दलितों से, पिछणों से छीन लिया उसके बारे में कॉंग्रेस पार्टी क्या करने जारी है यह मैं आज आपको बताने आया हूँ हम पांच काम करने जारे है सबसे पहला काम बेरोजगारी इस पर हम जबरदस्ट एक्शन लियने जा रहे हैं 30 लाख सरकारी वेकंसीज है नरेंद्र मोधीजी इनको भरते नहीं इन 30 लाख वेकंसीज को हमारी सरकार बनते ही हम आपके हवाले कर देंगे दूसरी बात जो अमीर घर के बच्चे होते हैं वो काम करने से पहले एक साल की अप्रेंटिशिप करते हैं अप्रेंटिशिप मतलब एक साल की उनकी ट्रेनिंग होती है ट्रेनिंग के लिए उनको पैसा मिलता है प्राइविट कंपनी में सरकारी ओफिसिज में उनको ये ट्रेनिंग मिलती है इसको अप्रेंटिशिप कह जाता है अब आपको याद होगा हम आपके लिए मन्रेगा लाए थे रोजगार का अधिकार जिसके माधियम से करोणों लोगों को फाइदा हुआ अब हम अप्रेंटिशिप का अधिकार लाने जा रहे हैं तो हिंदुस्तान में जो भी शिक्षत युवाँ है चाहे उनके पास डिग्री हो डिप्लोमा हो कॉलेज उनिवर्सिटी की डिग्री हो उन सब को हम अप्रेंटिशिप का अधिकार देने जा रहे हैं तो होगा क्या हिंदुस्तान के सब बेरोजगार युवाँ को सरकार ये अधिकार देगी एक साल के लिए प्राइवेट कंपनी में सरकारी PSU में पब्लिक सेक्टर युनिट्स में सरकारी ओफिसेज में हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाँ को एक साल की नौकरी मिलेगी उसमें उनकी ट्रेनिंग होगी और एक साल के लिए उनको सीधा बैंक अकाउंट में एक लाख रुपिया दिया जाएगा उसके बाद अगर उन्हें न अच्छा काम किया तो उन्ही संस्ताओं में उन्हें पक्की नौकरी मिलेगी तो एक प्रकार से युवाओं के लिए ये जॉब मार्केट के अंदर जाने का एक तरीका है जॉब मार्केट के दर्वाजे हम आपके लिए खोल रहे हैं दूसरी बात आपको मालुम है कि गरीब लोगों को पर्मनन्ट नौकरी नहीं मिलती अमीर लोगों को सैलरी मिलती है, पेंशन मिलता है मेडिकल मिलता है सब कुछ मिलता है मगर गरीब लोग जब काम करते है या वो मनरेगा में काम करते है या फिर ठेकेदारी प्रथा में काम करते हैं कॉंट्रैक्ट पर काम करते हैं कॉंट्रैक्ट लेवर का काम होता है कभी भी उनको नोकरी से निकाल दिया जा सकता है एक दिन में उनको निकाला जा सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी ने निन्ने लिया है कि सरकारी ओफिसिज में, सरकारी कमपनियों में, पबिलिक सेक्टर में हम ठेकेदारी प्र suffers को बंद कर रहे हैं, खतम कर रहे हैं, रद कर रहे हैं और जब आपको नौकरी मिलेगी, चाहिए वो पबिलिक सेक्टर हो, सरकारी ओफिस हो आपको पर्मनन्ट नौकरी मिलेगी आपको ठेकेदारों से नौकरी नहीं मिलने वाली है नरेंद्र मोधी जी ने 16 लाग करोर रुपया उन्ही 22-25 लोगों का कर्जा माद किया है अब आप कहोगे भई 16 लाग करोर रुपया कितना होता है इतना बड़ा नंबर है मैं आपको बताता हूँ 24 साल का मनरेगा का पैसा 24 साल मनरेगा का पैसा नरेंद्र मोधी जी ने 22-25 लोगों का कर्जा माद किया है 24 साल का मनरेगा का पैसा उन्होंने उनको पकड़ा दिया है 22 लोगों को किसानों का कर्जा कभी माफ नहीं करते 36 गड़ में आपको याद होगा हमने किसानों का कर्जा माफ किया किसानों को सही दाम दिलवाया धान के लिए सही दाम दिलवाया अब हम वो देश में करने जा रहे हैं जैसे हमारी सरकार आएगी हमारे सबसे पहला काम किसानों का कर्जा माफ होगा और जो लीगल कानूनी MSP हम हिंदुस्तान के किसान को देने जा रहे हैं उनको सही दाम मिलेगा और लीगल गैरंटी कानूनी गैरंटी के साथ उन्हें सही दाम दिया जाएगा यहां काफी महिलाएं आई हैं आप देश्य के भविष्य की रक्षा करते हो बच्चों की देखभाल करते हो हम आपकी जिन्दगी बदलना चाहते हैं हम आपकी मदद करना चाहते हैं अब नरेंद्र मोधी ने अरब पतियों को पैसा दिया तो मैंने सोचा अगर नरेंद्र मोधी अरब पतियों को पैसा दे सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी गरीबों को पैसा दे सकती है जितने पैसे उन्होंने उनको दिये उतने पैसे हम आपको दे सकते हैं तो हमें एक नहीं योजना लाए चुनाव जीतने के एकदम बाद ये शुरू हो जाएगी इसको हमने महालक्ष्मी योजना नाम दिया है सबसे पहले हिंदुस्तान के सब गरीब परिवारों की हम लिस्ट निकालेंगे जो भी गरीबी रेखा से नीचे हैं उन सब के हम लिस्ट बनाएंगे और हर परिवार में हम एक महिला को चुनेंगे तो करोणों महिलाएं चुने जाएंगे और उसके बाद हर महीने उस महिला के बैंक अकाउंट में आठ हजार पाँच सो रुपे हमारी सरकार डालेगी और एक साल में एक साल में इन सब महिलाओं को एक लाख रुपे बैंक अकाउंट में हम दे देंगे मतलब एक जटके से हिंदुस्तान से हम गरीबी को मिटा देंगे और करोणों लोगों को इस योजना का फाइदा होगा हर महीने सोचिए कोई मजदूरी कर रहे है हर महीने उनके बैंक अकाउंट में परिवार के लिए आठ हजार पाँच सो रुपे आएंगे बैंक अकाउंट में आएंगे एक साल में एक लाख रुपे और ये उस दिन तक चलेगा जब तक वो गरीब है जब तक वो गरीबी रेका से नीचे हैं तब तक हर महीने खटा-कट, खटा-कट, खटा-कट आठ हजार पाँच सो रुपे आट के बैंक अकाउंट में हम डालते जाएंगे महिलाओं को 50% अरक्षन सरकारी नोकरियों में और जो हमारी आंगनवानी और आशा काम करती हैं उनकी हम वेज को दुगना करने जा रहे हैं आज उनको जितना मिलता है चुनाओं के बाद उनको डबल मिलना शुरू हो जाएगा भाई और बहनों आदिवासियों की अबादी 8% है हिंदुस्तान में दलितों की 15% है पिछडों की 50% है गरीब जनरल कास 5% मान लो माइनॉरिटी 15% मान लो 90% अबादी इन लोगों की है मगर अगर आप सरकार को देखें बड़ी बड़ी कंपनियों को देखें मीडिया को देखें इनकी कहीं भी भागिदारी नहीं है मैं आपको छोटा सा उधारन देता हूँ सारे के सारे आंकड़े मेंने निकाले हैं आप मीडिया देखते हो यह एंकर्स हैं पत्रकार हैं इनके मालक हैं कभी आपने टीवी पे आदिवासी एंकर देखा हैं कभी देखा आपने इनकी लिस्ट मैंने निकाली इनके मालकों की लिस्ट निकाली हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मीडिया की कमपनी मालिकों की लिस्ट में आपको एक पिछड़ा नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा एक गरीब जेनरल कास्ट का नहीं मिलेगा एक माइनॉरिटी नहीं मिलेगा वही तीन-चार परसेंट लोग मीडिया को चलाते हैं वही लोग बड़ी-बड़ी कंपनियों को चलाते हैं वही लोग प्राइवेट हस्पताल चलाते हैं वही लोग प्राइवेट कॉलेज और उनिवर्सिटी चलाते हैं वोई लोग फर्टिलाइजर की कंपणी चलाते हैं। दूसरा उधारण, हिंदुस्तान की सरकार को 90 अपसर चलाते हैं। हमारा बजट बनता है, जब बाटा जाता है, ये 90 लोग निन्ने लेते हैं। डिफेंस में कितना जाएगा, आदिवासियों को कितना मिलेगा, पिछड़ों को कितना मिलेगा, दलितों को कितना मिलेगा, सरकों में कितना जाएगा, स्वास में, शिक्षा में कितना जाएगा। नब्बे लोग निर्णे लेते हैं, तो मैंने पता लगाया, नब्बे मेंसे आधिवासी कितने, दलित कितने, पिछड़े वर्क के कितने, आप हैरान हो जाओगे, नरेंद्र मोदी जी कहते हैं हम आदिवासियों को भागिदारी देते हैं पिछणों की सरकार चलाते हैं 90 में से एक अपसर सिरुफ एक अपसर आदिवासि वर्ग का अगर हिंदुस्तान के बजट में 100 रुपे खर्च होते हैं तो आदिवासि अपसर 10 पैसे का निर्णे लेता है आपकी अबादी 8 परसेंट भागिदारी 100 रुपे में से 10 पैसे दलिक 15 परसेंट 100 रुपे में से उनके अपसर एक रुपे का निर्णा लेते हैं अबादी 15 परसेंट 100 रुपे में से एक रुपे उनका पिछड़े वर्क 50% हैं हिंदुस्तान में कम से कम शायद जादा भी हो सकते हैं उनकी भागिदारी 100 रुपे में से 5 रुपे तो अगर आप हिंदुस्तान की 90% की अबादी को जोड़ दो उनके पास 100 रुपे में से 6 रुपे 10 पैसे की भागिदारी है 90% लोगों के पास 100 रुपे में से 6 रुपे 10 पैसे कर निन्ने लेने का अधिकार है यह है हालत हिंदुस्तान की इसलिए पूरा का पूरा धन 2-3% लोगों के हाथ में जा रहा है अब आप कोगे ठीक है प्रॉब्लम तो आप जो लोक तंत्र और कॉंस्टिटूशन सम्विधान को बचाने के लिए लड़ रहे हैं और दूसरी तरफ नरेंद्र मोधी जी को बचाने के लिए में जीक है